इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने paynearby account से अपने customer के, अपने ग्राहक के खाते में पैसे कैसे जमा कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई customer आता है पैसे जमा कराने के लिए अपने बैंक account में, तो आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना होगा उस ग्राहक के account में पैसे जमा करने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। customer के बैंक account में पैसे जमा करने के लिए आपके वॉलेट बैलेंस में यहाँ पर अमाउंट होना चाहिए। customer आपको कैश में देगा और आप उसके account में पैसे जमा करेंगे अपने वॉलेट बैलेंस से। तो पहले यहाँ पर हम अपने वॉलेट में बैलेंस ऐड करेंगे, जिसके लिए प्लस साइन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अमाउंट डालेंगे जितना आप ऐड करना चाहते हैं। मिनिमम आप फाइव थाउजेंड रुपीज ऐड कर सकते हैं। सबमिट करेंगे। यहाँ से नेट बैंकिंग चूज करेंगे। यहाँ से नेट बैंकिंग चूज करेंगे, अपना अमाउंट डालेंगे फाइव थाउजेंड रुपीज मिनिमम। यहाँ से नेट बैंकिंग चूज कर लेंगे, जैसे कि हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चूज कर लेते हैं। इसके बाद सबमिट करेंगे। नीचे आएंगे, मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपना यूजर आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन करेंगे। आपके पास एक ओ टी पी आएगा, वो ओ टी पी यहाँ डालकर कंफर्म कर देंगे। मनी आपके वॉलेट में लोड हो जाएगी। इसके बाद आप वॉलेट में वापस आ जाएंगे। एक बार जब आप मनी लोड करते हैं तो अगले तीस मिनट में वो आपके वॉलेट बैलेंस में यहाँ पर शो होने लगती है। अपने customer के account में पैसे ट्रांसफर करने के लिए आप यहाँ money transfer पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप अपने customer का मोबाइल नंबर डालेंगे। अगर आपने उस customer का पहले कोई ट्रांजैक्शन किया था तो यहाँ पर शो होता है, आपको दोबारा से ऐड करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन customer न्यू है तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। यहाँ पर आप customer का नाम, एड्रेस डालेंगे और नेक्स्ट करेंगे। एक ओ टी पी सेंड किया जाएगा customer के मोबाइल नंबर पर, वो ओ टी पी आपको यहाँ डालना होगा। अब यहाँ पर आपको customer की बैंक डिटेल्स फिल करनी होगी। यहाँ पर customer का account नंबर, यहाँ पर customer का account नंबर कंफर्म कर दीजिए। यहाँ पर customer का नाम डाल दीजिए। नीचे यहाँ पर बैंक का नाम और यहाँ पर I F S C code डालिए। customer की बैंक डिटेल्स डालने के बाद यहाँ नेक्स्ट करेंगे। customer के मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी जाएगा, वो ओ टी पी आपको यहाँ डालना है। इसके बाद यहाँ पर आप अमाउंट डालिए, कितना अमाउंट आप ट्रांसफर करना चाहते हैं। अब ट्रांसफर करने के आपको टू ऑप्शन मिलते हैं, I am P S और N E F T. I M P S में customer के account में पैसा इमीडिएट ट्रांसफर हो जाएगा फौरन, और एन ई एफ टी में थोड़ा टाइम लगेगा। इसके बाद ट्रांसफर पर क्लिक करेंगे। आपके सामने एक प्रीव्यू आएगा जिसमें सारी डिटेल्स होगी, कंफर्म कर देंगे और पैसा customer के account में ट्रांसफर हो जाएगा। नेक्स्ट टाइम अगर आपका वही customer दोबारा से पैसे जमा करने के लिए आता है तो आप money transfer पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालेंगे तो यहाँ पर उसकी डिटेल्स ऑटोमेटिक आ जाएगी। बस आप नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पर अमाउंट डालेंगे, चूज करेंगे I am P S या एन ई एफ टी और ट्रांसफर कर देंगे। पैसा यहाँ पर आपके customer के account में ट्रांसफर हो जाएगा। तो इससे आप ये चीज़ समझ सकते हैं कि अगर आपके पास एक ही customer बार बार आता है तो उससे आपको बार बार बैंक डिटेल्स लेने की ज़रूरत नहीं है।
बस आप यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर डालेंगे, आपके सामने डिटेल्स आ जाएगी और आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन अगर न्यू customer आएगा तब आपको उससे बैंक डिटेल्स लेनी होगी। सो इस तरीके से आप अपने customer के bank account में पैसे जमा कर सकते हैं। paynearby की नेक्स्ट video में मैं आपको बताऊंगा कि आप customer के आधार कार्ड के जरिए उसके account की बैलेंस इंक्वायरी या फिर बैलेंस विड्रॉ कैसे कर सकते हैं।